अमोर थाना छेतर के पलसा गाउंक के पास एनेच निनानवे पर आटो और बस की जवर्दस ट्रकर से तीन वेक्ती गम्भी रुप से जखमी हो गए गहलों को ततकाल उपचार के लिए अस्थानी अस्पताल लाया गया कि इन्तो अस्पताल प्रबंधन की लापरवाह के कारण उनका सही तरह के से उपचार नहीं हो पाया और प्रैवेट एम्बूलेंस के जरिये उसे पूर्णिया भेजा गया जिसमें रास्ते में ही एक वेक् सकती थी हिंतु ऐसा नहीं किया गया अमोर रेफरल अस्पताल में इलाज के नाम पर सिर्फ खानापूर्ती हो रही है और कई मरतबा इस तरह की घटना हो चुकी है इसके बावजूद अपने कारी कलाप में सुधार नहीं ला रहा है सेस्थ दोवेक्ति का उपचार एक जबटने काटने का तो सुविद आ है यह से इसको पेकिंग किया जाए इसलिए उसको टिकर रिफर कर दिया है गारी आगा सदह शुक्रियल लिए गारीं नहीं रहने के कारण उसको फ़सण लेड़ है इंबुलेंस कहा अभी एम पूरिया में है पेशेंट लेगा है को लुट खाता है